तो आप देख सकते हैं, पाकिस्तान को हराने के लिए हमने इन तौप का इस्तिमाल किया था, यह देखे, यह उस समय की तौप आप देख रहे हैं, बहुत ही खतरनागे, इससे उनके टैंक उड़ाए गए थे, और यह जो टैंक का भी साबने देख रहे हैं, यह हमने उनसे जिनसे गोले इसमें डालकर आप जहाजों को टर्कों को उडा सकते हैं जैसे कि आप अभी देख रहे हैं यह एक तोफ है जो कि छोटी सी तोफ है जिसमें टैड डलेवे हैं आगे यहां पर गोला दगा जाता था और उसके बाद प्रेसर के साथ यहां पर यह देखे मिट्टी आपको कितना अच्छा लग रहा है और जैसे की लोग देख भी रहे हैं किस तरह की पुराने जमाने की तोफ लखडी के इसमें टैर दिये गए हैं देखे आप यहां तो वीडियो को आप क्या कहेंगे लोगों को वीडियो को जादा से जादा कर दो से और अपने सभी दोस् सभी को वीडियो को दबा के सेर करो आज हम आपको दिखा रहे हैं तो आप यह देखें लगडी की तोफ किस तरीके से डिजाइन की गई है इसके बाद आपको लोहे की तोफ जो भारत ने यूद लटने के लिए पकिस्तान के साथ इस्तमाल की गई थी जैसे कि आप देख र और दोनों पाकिस्तानी टैंक है और यहां पर अभी आपको पाकिस्तानियम तोफ भी दिखाते हैं चोटी सी जो हमने जीती हुई है एक तोफ इदर आईया पादम जी मेरे साथ लगातार बने वे हैं तो पादम जी भारतियों को सलूट है हर आर्मी वाले को जैसे कि उन्हो पर राए मुजियम में मैं आईए आप देखे अमरत्सर आये अमरत macht रहा ने के बादा इंडिया गेट मोरे都ब्सके लेगा जहां पर आपको पुराने हतियारबंदू के दिखाई जाएगी यह देखे ही है यहां पर ट्र доп't起 चलती थी और इसमें बनू कि ढागया घ्रती य तो मिकाहंगा तोफ कोड़ा रथी वैसाब इसमें क्या थोता यहां पे गोला डाला यह तोफ आप जो भी आज तोफ के अंदर यहां पर लॉ ड fulfill तित्यार में बंब डालने के बाद इसको यह चारों तरह आप देख से रहें इसके पहियां लगें हैं और यहां से इसका वजन भी मैं का पदम जी कम से कम एक टन होगा हां जी लोह मजबूत हैं जी और फैले टाइम का जी जी यहां से इसमें चिंगारी इस तरीके इसको चला ली जी और आप देख रहें अभी तो दोस्तों देखिएए यह वह तो इडह को दबाकि मैंजे आपको इसमय देखा द्या ह। अब आपने तलवार नहीं दिखाएगा यह दुनिया की सबसे लंबी तलवार आप देख सकते हैं यहां पर यह पूरा म्यूजम इस तरीके से क्रियेट के गया है यहां पर एक लड़ा को जहाज भी आप देख रहें अभी तो सभी आप इसमें जरूर आईए बाकि मैंने आप आपको तोब दिखाए वीडियो को लाइक शेयर पेज को फॉलो जरूर करें धन्यवाद